Divya Sharma w w w dot myfitnessbeauty dot com.
Hello friends, welcome to my channel. मैं हूं divya sharma। आज मैं आपको बताने जा रही हूं कि हाई बीपी में कौन सी पांच चीज़ें बिल्कुल नहीं खानी चाहिए। जिनको भी हाई बीपी है, अगर वो एलोपैथिक मेडिसिन ले रहे हैं तो उनको लाइफ टाइम लेनी पड़ती है। अगर वो आयुर्वेदिक मेडिसिन से अपना ट्रीटमेंट कर रहे हैं तो वो उनको लाइफ टाइम लेने की ज़रूरत नहीं होती। मैंने कुछ ऐसी वीडियोस बनाई हैं जिसमें आयुर्वेदिक ट्रीटमेंट है और आपको लाइफ टाइम के लिए आपको, अ, हाई बीपी की मेडिसिन नहीं लेनी पड़ेगी। मैं उस चीज़ के लिंक आपको इस वीडियो में ज़रूर दे दूँगी। अब जानते हैं कि आपको हाई बीपी में कौन सी पांच चीज़ें बिल्कुल नहीं खानी। हाई बीपी में नमक कम खाने की सलाह दी जाती है क्योंकि हाई बीपी में नमक ज़्यादा खाने से बीपी और हाई हो जाता है और उससे और बहुत सी बीमारियां जैसे कि कोलेस्ट्रॉल जैसी हार्ट डिजीज़ होने की खतरा और बढ़ जाता है। इसके लिए आपको क्या है कि हाई बीपी में जिसको भी हाई बीपी है वो अल्कोहल कभी नहीं ले, और अल्कोहल के साथ-साथ जो कोल्ड ड्रिंक होती हैं वो भी उनके लिए जहर है। अल्कोहल और कोल्ड ड्रिंक, जो लोग भी हाई बीपी के पेशेंट हैं, अगर ये उन चीज़ों का सेवन करते हैं तो उनका बीपी और हाई हो जाएगा। इसके साथ-साथ उन्हें स्नैक्स वगैरह भी नहीं लेने, क्योंकि स्नैक्स खाने से ये नहीं है कि इसमें बहुत ज़्यादा नमक नहीं डाला तो हम खा सकते हैं, ऐसा नहीं है, क्योंकि स्नैक्स खाने से हाई बीपी और हो जाएगा। इसके साथ-साथ सॉस, जैम, इन चीज़ों को भी उन्हें अवॉइड करना है क्योंकि ये चीज़ें खाने से भी हाई बीपी और हाई होने का खतरा होता है। इसके साथ-साथ उन्हें कॉफ़ी नहीं पीनी, ये सलाह दी जाती है। जिनको भी हाई बीपी है उन लोगों ने कैफीन कम लेना है, तो कॉफ़ी में सबसे ज़्यादा कैफीन होता है, इसीलिए उन्हें कैफीन नहीं लेना अगर वो चाहते हैं कि उनका हाई बीपी कंट्रोल में रहे। इसके साथ-साथ अचार खाने से भी हाई बीपी और हाई हो जाता है। अचार खाना सबको पसंद है, लेकिन हाई बीपी में इसे अवॉइड करना बहुत अच्छा है। ये थी इन्फॉर्मेशन हाई बीपी में मैं ऐसी कौन सी पांच चीज़ें हैं जिन्हें अवॉइड करना है। ये इन्फॉर्मेशन आपको कैसी लगी प्लीज़ अपने कमेंट्स के द्वारा ज़रूर बताइए। मेरी वीडियो को लाइक ज़रूर करें, अपने फ्रेंड्स के साथ इसे शेयर करें। अगर अब तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो सब्सक्राइब कर लें ताकि मेरी आने वाली वीडियोस की इन्फॉर्मेशन, उसके अपडेट्स भी आपको मिलते रहें। मिलते हैं एक और नई इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ, तब तक के लिए stay healthy, always be happy. Thank you for watching my video. Okay, bye.